Okay, Understanding and Secularism and Fundamental Rights Chapter Reading में Introduction मैंने आपको क्लास में समझा दिया था Secularism का हमने थोड़ा बहुत क्लास में भी पढ़ा था कि इंडिया जैसी Democratic Country में बहुत सारे Religions है और यह जो Religions हैं, holds a significant place in people's life एक विशेश स्थान रखते हैं लोगों की लाइफ में पहले क्या होता था in past? It has been the case of many forms of violence and discrimination all over the world in the name of religion पहले religion के नाम पर पहले काफी discrimination होता था उसकी वज़े से काफी violence था But in the present day, the people have much more acceptance towards other religions आज के लोग, acceptance जो एक quality होती है, वो लोगों के अंदर है वो हर religion को accept करते हैं एक दूसरे का सम्मान कर रहे हैं However, in some parts of the world, conflicts and discrimination because of religion still exist जबकि दूसरी कंट्री में आज भी discrimination जो है वो exist करता है क्योंकि वहाँ पे भी बहुत अलग अलग तरहे हैं कि religion follow की जाते हैं But उनकी अंदर वो चीज नहीं है, acceptance नहीं है तो वहाँ अभी भी conflicts चलते रहते हैं सबसे पहले तो सेकलोरिस्म को समझने से पहले हमें diversity terms को समझना बहुत ज़रूरी है आके diversity है क्या? हम सभी जानते हैं कि इंडिया में बहुत सारे धर्म हैं जो लोग follow करते हैं धर्मों में जो ये diversity दिखती है, जो विभिन्ता दिखती है दूसरा भाषा हमारे यहां जो इंडिया है हमारे इंडिया में ही 22 डालेक्ट्स लाइक्विजिस है इन में भी बहुत विभिन्ता है जिसको हम बोलते हैं diversity in languages diversity in religion, diversity in people, diversity in festivals, diversity in cultures, traditions तो यहां हमें diversity जो है एक तरीके से कहें जो है अलग-अलग विभिन्ता ठीक है तो सेम नहीं है अलग-अलग चीज़े follow की जाती है उसके अगर अलग-अलग चीज़े follow की जाती है और अगर हमारा constitution हमारा जो लौ है अगर किसी एक धर्म विशेश की धर्म जुप जाएगा तो क्या होगा जो दूसरे धर्म है जिसको follow कर रहे हैं लोग उनको एक protective layer नहीं मिलेगी क्योंकि जो धर्म state का religion बन जाए कोई एक धर्म state का religion बन जाए तो उसे क्या होगा दूसरे धर्मों के उपर oppressive pressure पढ़ जाएगा एक धर्म विशेश के लोग दूसरे धर्म के उपर उनको follow करने वाले लोगों के उपर कही ना कहीं अत्यचार करेंगे उनके साथ discrimination करेंगे उनको नीचा दिखाएगे तो ये ऐसे हो जाएगा अलग-अलग संस्क्रती है, traditions है, religions है तो ये चीज़ उनी possibility भढ़ जाती है ये ना हूँ इसलिए हमारे Indian constitution ने हमें इक पावर दे रखी है क्या कि सभी धर्मों के लोगों को अपने धर्म को फॉलो करने की पूर सुतंतरता है, वे पूरी परिके से independent है to follow their religion, ठीक है उसके लिए उनको कोई भी interfere नहीं कर सकता तो diversity जो है हमारे यहां बहुत दिखने को मिलती है हर छेत्र में, हर areas में diversity को जब आप समझ जाते हैं तो secularism को समझना easy होता है तो secularism क्या है कि हमारा जो Indian constitution है, हमारा जो सभीधान है वो हमें article 25 और 28 के under क्या guarantees देता है, right to freedom of religion, अपने religion को follow करने की स्वतनतरता आप किसी भी ग्रक्ति को मजबूर नहीं कर सकते कि वो किसी धर्म विशेश को ही follow करेगा उसका मन अगर Muslim धर्म को follow करने का है, वो Muslim धर्म को करेगा उसका मन अगर Hindu धर्म को follow करने का वो Hindu धर्म को करेगा, Christianity को करना चाते हो, Christianity को करेगा और अगर वो सरदारों के धर्म को follow करना चाता है, वो कर सकता है So, he or she is free to follow any kind of religion So, secularism के अंडर कुछ following features आते हैं, उसके उपर हम नज़र डालेंगे जिसे यहां पर secularism का भी मैंने आपको जो पिक डाला है बुक में से, उसमें देखिए, secularism means non-interference or non-involvement of religion in matters relating to quality Quality, quality से यहां मतलब क्या है, राजनीती, politics से, ठीक है, तो quality हम यहां यूज कर सकते है, society, education, etc जो secularism मैं उसका मतलब ही है non-interference, मतलब कोई भी किसी भी धरम पे interference नहीं करेगा Non-involvement, किसी भी तरिके का involvement नहीं होगा किस लहजे में involvement नहीं होगा, राजनीती में, society में, education system में, किसी भी धर्म विशेश का कोई involvement नहीं है, कोई interference नहीं होगा तो यह एक तरीका का एक गुण है secularism, जो हमारे India को हमारा constitution देता है, हमारा law देता है, हमारी government इसी form पर बनती है A secular country possesses the following features, यह जो secular country है, इसके अंदर कुछ features है, उसको समझना बेटा बहुत ज़रूरी है जैसे पहला point है, it does not propagate or sponsor a religion, nor does it preach about a particular religion in government-run educational institutions Also, it does not consider one religion more important over other हमारी जो government है, वो किसी भी तरके का propagate, propagate मतलब किसी भी धर्म विशेश के बारे में प्रचार नहीं करेगा प्रपगेट की special कोई प्रोग्राम हो रहा है कि हम हिंदू धर्म को प्रचार कर रहे हैं, गौर्मेंट ऐसा नहीं करेगी दूसरा sponsor, किसी भी धर्म विशेश के प्रोग्राम पर कोई भी गौवर्मेंट आपकी जी गौवर्मेंट है, वो किसी भी तरके की in-sponsorship नहीं देगी उसमें पैसा नहीं लगाएगी A religion nor does it preach about a particular religion किसी भी धर्म विशेश के उपर कोई preach नहीं होगा, कोई संदेश नहीं होगा, भाशर नहीं होगा जिसके अंदर गौवर्मेंट रन कर रही है और दूसरा कोई गौवर्मेंट educational institution चलाएगी तो उसमें कोई धर्म विशेश के उपर विशेश बात नहीं होगी दूसरा कोई भी धर्म विशेश में कनवर्ट करने के लिए प्रेशन नहीं देगा, प्रोउर्स नहीं करेगा किसी भी तरह की का दाशी नहीं पनल्क रोगेगा अगर वो किसी भी धर्म विशेश को अपना छाते और वो कर सकते तो मोची जिए उसको कोई भी प्रेशराइज नहीं करेगा थर्ड, it does not differentiate between people on the basis of their religion for any profession they want to follow this leaves people free to follow a religion of their choice किसी भी तरीके का डिफ्रेंशीएट अंतर लोगों के बीच में नहीं किया जाएगा उनके धरम के नाम पर और उनको हर तरीके का प्रोफेशन, हर धर्म के लोगों को, हर तरीके के प्रोफेशन follow करने की सुद्धनतृता है, वो करना चाते हो चक्र सकते हैं, यह दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि जो state है या country की, पूरी country की गौर्रमेंट ओ या state गौर्रमेंट ओ, वो unbiased रहेगी, unbiased मतलब निश्प करके फिर हम कोई चीज बना रहें नहीं अन्बायस होगी वह अन्बायस एप्रोच्छ तुवर्ड और रिलिजन सभी रिलिजन के लिए एक जैसी होगी यह लोगों को स्वतंत्रता देगा कि वो अपने हिसाब से अपनी जोई से कोई भी धर्म पॉलो कर सकते हैं नॉन सेक्लोर स्टेट नॉन सेक्लोर स्टेट का मतलब होता है किसी भी स्टेट के धर्म विशेश को स्पॉंसर करना हमारे स्टेट सेक्लोर स्लियम् सेक्लिर नॉन सेक्लोर का इसका डेल değildi कोenger जोजिजैन अगर नंसेक्लोर स्टेट होगा तो उस में ब्लाइंडली मतलब ब्लुकul अंधों की तरह और स्ट्रिकली आपको किसी धर्म विशेश को फॉलो करना पड़ता है Such a country divides its society because the followers of state religion live more confidently as compared to the ones who do not follow the state religion ऐसी country में जो लोग होती हैं वो डिवाइट कर दिये जाते हैं सोसाइटी में समाज के अंदर क्योंकि वो एक ही धरम विशेश को फॉलो कर रहे हैं तो वो बहुत ही confidently उस country में रहते हैं और दूसरे लोगों की स्टेट जो अगर रिलीजिन पॉलो नहीं करें उसके लिए उनकी प्रॉब्रम क्रियेट हो जाती है कि पीपल बिलॉगिंगे तो अगर नॉन सेकुलर पन गया तो क्योंकि अलग अलग लोग धरम की रहते हैं अगर हम किसी धरम विशेश को जाता मैत्वपूर देंगे तो जो मैजॉरीटी में हैं वो लोग मैनॉरीटी को को ऑप्रेसिव करेंगे उनको दबाएंगे हैना ऐसे कोई पीस्फुल लाइफ तो रहनी जाएगी कि यह वी नीड़ पूर्ण आड़र्टी में धरम चल रहा होगा जिसके लिए विशेश धरम बनाकर चल रहे हैं तो वो लोग मैजॉरीटी में आजाएंगे वो लोग यह संख्या भाड जाएगी तो वो दूसरे अदस जो रिलीजिएंगे इन्यूरीटी में वो उनको अप कंट्री यह जिसके आप बता सकते हैं तो अरब कंट्रीज को अब ले सकते हैं वो एक धरम को फॉलो करते हैं इसलामिक धर्म और दूसरे जो रिलीजिएंगे लोग बहार पे रहते हैं दे कैन नट फॉलो बैयर आउन डिलिजिएं इन बाट कंट्री वहाँ पर काफी रूल रिलिजिएंग को हम अगर पूता है पर तीक यह कंट्री का धरम होता या jest तो क्या होता है है तो इसल शेंचल कंस्टियूंट फ़जेंड्य कंट्री यंदिया जीन वहाँती असेंशन कंट्री इन निवह बहुती महादवपूर्ट एक कॉंस्टिट्टुएंट एक घटक एक तत्वे हैं यह और मल्टीपल रिलिजियर्स ग्रोप्स प्रिजेंट इन आल्मॉस्ट अल्मोस्ट अल्र इंग डूरिजियर्स ग्रोप दिए को और रहते हैं वह पूरी कंट्री में प्पहले है बट दिस मेजोरीटी ऑफ पर्टिकोलर रिलेजिन है सम्ट्रॉबैक्स लेकिन अगर कोई धर्म ऐसा है जो बहुती मतलब मैजोरीटी में हैं इंडिया में तो इसका एक ड्रॉबैक भी रहा है पास्ट में तो हम उस ड्रॉबैक्स के ओपर अगर नज़र डालें तो सम अफ आर ओप्रेशज़न और जो दूसरे धरम है जो मिनॉर्टी में उनके ऊपर एक तरिके का ऑप्रेशन रहा ज़से की किसी को दबाना ऑप्रेशन में इस पीडन इन्फरेजमेंट ओन और राइट तू प्रैक्टिस दे रिलीजिन और रलेजिजन और वल्स आउन प्रिएंस एक तरगे का उलंगन, infringement मतलब होता है against of something, on the right to practice, किसी भी एक के उपर एक तरगे का against हो जाना, कि वो अपने किसी एक पसंदिता धरम को अगर वो फॉलो करना चाहते हो नहीं कर सकते, Once political power and religion become one, अगर मालो political power, अगर कोई आई है, majority में, आज तो कोई भी majority में आ जाए, उसका ये है कि वो secularism है, मतलब हर धरम के लोगों को equal सम्मान देगा, लेकिन अगर ये चीज़ होती, कि एक ही धरम विशेश के बात करें, और majority में कोई एक ऐसी party आ जाए, कि वो एक धरम विशेश के बाव पर बात कर रही है, तो वो क्या करेगी, वो अपने अधिकारों का गलत उपयोग कर सकती है, जो उसको law देता है, उसको constitution देगा, वो उसका अलग advantages लेगी, और अपने interest के काम करेगी, there can be a possibility that the minority will be unable to practice its religion the way it want to do, कोई एक ये भी possibility हो सकती है, ये चीज़ हो सकती है कि minority जो भी है, वो अपने धरम विशेश को, अपने धरम को following ना कर पाए, जैसा वो करना चाहती है, dominance of religion leads to strife in a society because of the feeling of superiority of the majority, एक तरीका dominance हो जाएगा, एक दबाव हो जाएगा, किसी भी एक व्यक्ती के उपर, एक strife, strife मत होता है कले, किसी तरीके का एक लडाई, एक दबदबा, इना society में, मतलब society के दबदबा हो जाएगा, कले हो जाएगा, क्यों हो जाएगा, क्योंकि एक तरीके के majority में जो धरम चल रहा होगा, वो minority के लोगों को उपर superiority दिखाएगा, अपनी, कि मैं बहुत बड़ा हूँ, this at time leads to violence against the minority, और ये चीज़ क्या होगी, कि minority में चलने वाले धर्मों को, कम जो लोग हैं, लोग, उसकिसी एक धरम विशेश को फॉलो कर रहे होंगे, उनको ये violence करेगी, violent treatment होगा उनके साथ, उनके साथ गला भिवार भी हो सकता है, तो democratic country के अंदर अगर ये चीज़ होने लगे, तो पहली बात तो, कोई भी state, इस democracy का जो term है, उसका कोई महत भी नहीं दह चाता, क्योंकि as a religious dominance of one community, अगर कोई एक religion जो है, वो अगर dominance होगा, किसी एक community के उपर दबाव डालेगा, वो एक तरीके से क्या करेगा, एक बेदभाव की नीती को लेकर आएगा, जो की एक democracy के against हो जाएगी, जो इस democracy के principle होते हैं, उनके against हो जाएगी, democracy तो सभी धर्मों को equal समान देती है, यह लेकर हम धर्म दुशेश को अगर हम मैत्वदे देंगे, तो वो क्या होगा, एक democracy का मतला भी हट जाएगा, therefore, true democracy calls for separation of religion from state, इसी वज़े से जो democracy है, वो state से separation कर देती है religion को, मतला कोई भी state, किसी भी तरके का religion जो है, वो follow नहीं करता, वो सभी धर्मों को एक समान देखता है, तो एक religion को ही हटा देती है, state से, and provides equality to all, और यह देता है, जो दरश्टी को रही यह देता है equality, सभी के लिए, तो यहां तक हमने secularism को समझा, diversity को हमने उससे पहले समझा, और इसमें quick revision है, वो हम देखेंगे class में, इसके बाद का जो है, वो मैं आपको बताती हूँ, एक में टूके, religion in India, secularism, global and Indian perspective, यह दो जो हैं, वो मैं अपने next video में आपको explain करने जा रही हूँ,